नमस्ते। आज के इस आभार उत्सव में आज सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज के हमारे कार्यक्रम के मुख्य अतिथि प्रदेश के पहले उप मुख्यमंत्री श्री Mukesh agnihotri जी को आने में थोड़ी देरी हो जाएगी। जिस तरह पिक्चर हीरो के बिना अधूरी है, वैसे ही हमारा कार्यक्रम जब तक मुकेश जी नहीं आते थोड़ा फीका रहेगा, पर उनका हुक्म है the show must go on, तो इसीलिए हमने शुरुआत कर दी आज के उत्सव की। और थोड़ी ही देर में हमारे बीच पंजाब के प्रसिद्ध कलाकार कंवर गरेवाल जी भी पधारने वाले हैं। पर मैं सबसे पहले हरोली की जनता का, आप सबका धन्यवाद करना चाहती हूँ। अगर 20 साल के छोटे से राजनीतिक सफर में Mukesh agnihotri जी का नाम इतिहास के पन्नों में दर्ज हो पाया है, वो 5 बार लगातार जीते हैं चुनाव, तो यह आपके साथ की वजह से है, आपके आशीर्वाद की वजह से है। हमारे हरोली की शीतल धरती ने ही Mukesh agnihotri जी का नाम देश में पहुंचाया है, उनको देश में आज एक पहचान दिलाई है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका, बहुत बहुत आभार। आज मैं खास तौर पे कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ताओं को धन्यवाद देना चाहती हूँ। ये चुनाव आपने लड़ा, मैंने देखा आपने संघर्ष किया, बलिदान दिए, दिन रात एक करके ऐतिहासिक जीत दर्ज की। आज पूरा प्रदेश में आपने देखा पिछले चुनाव में बड़े-बड़े नेताओं ने ठाना हुआ था कि Mukesh agnihotri को हराना है, पर आपने सुनिश्चित किया कि Mukesh agnihotri जी पहले से अधिक मार्जिन से जीत कर जाएं यहां से। यह आपका साथ है। इस चुनाव में हरोली ने सच्चाई को चुना, हरोली ने विकास और प्रगति के रास्ते को चुना और सबसे महत्वपूर्ण अपने बच्चों के लिए एक सुनहरा भविष्य चुना। हमने एक मिलकर सपना देखा है कि हरोली को 50 साल आगे ले जाना है। आप सब तैयार हो उस सपने को रंगने के लिए? तैयार हो? तो फिर आपने देखा होगा पिछले 1-2 महीने सरकार को अभी पूरे भी नहीं हुए। जिस हरोली रामपुर पुल को पिछले 5 साल में रंग भी नहीं हो पाया, वो जगमगाने लगा है। खड्ड कॉलेज का परिसर चालू हो गया है। ये ट्रेलर है, पिक्चर आनी बाकी है।
मैं आप सबको धन्यवाद देती हूँ, दिल से धन्यवाद देती हूँ। आपने मेरे पापा को, मुझे, सबको बहुत प्यार दिया, बहुत आशीर्वाद दिया। मैं जब जब जहां जहां हरोली में गई, मुझे रोज प्रेरणा मिली, बेहतर इंसान बनने की प्रेरणा मिली। आप सब मेरे प्रेरणा स्रोत रहे हैं। आपके प्यार के लिए, आपके आशीर्वाद के लिए, आपके साथ के लिए मैं जन्म जन्मांतर तक ऋणी रहूंगी। आपके प्यार को मैं कभी नहीं भुला पाऊंगी। जिस तरह आपने मेरे परिवार का साथ दिया है, मैं यही उम्मीद करती हूँ कि मैं हमेशा आप सबके साथ खड़ी रह पाऊँ, आपके दुख सुख में आपके साथ खड़ी रह पाऊँ और हम मिलकर हरोली को देश में विकास का एक मॉडल बनाएं। ये मेरे लिए गौरव की बात है कि मैं हरोली की बेटी हूँ और मैं यही कामना करती हूँ कि आपको अपनी इस बेटी पे, आपको अपनी इस बहन पे गर्व होगा। यही मेरी उम्मीद रहेगी, यही कामना रहेगी। आज मेरे बीच, यहाँ पे हमारे बीच मेरी मम्मा है। मैं ये जरूर कहना चाहूंगी, आसान नहीं होता किसी नेता की बीवी होना, खासकर जब वो Mukesh agnihotri जैसा जुनूनी हो। पिछले 20 साल में मेरी मम्मा ने मेरे पापा की राजनीतिक तपस्या में कंधे से कंधा मिलाकर साथ दिया। न जाने कितने त्याग दिए पर कभी उफ नहीं की। तो मैं सलाम करती हूँ अपनी मम्मा को। वैसे तो वो मेरी उम्र के बच्चों को पढ़ाती हैं, पर जो भी मेरी मम्मा से मिलता है ये जरूर सीखता है कि अपना जीवन अपनों के लिए न्यौछावर कर दो।